यूस एटी इंडिया सद्यों की प्रतिच्छा के बार रमाने राम आदे रेजे श्री राम राम मंदिर के विरोधी सत्तावन मुस्लिम देश 22 जनवरी 2024 को राम मंदिर में राम लला की प्रान प्रतिष्ठा ने जहां 140 करोण हिंदुस्तानियों को गदगत कर दिया है तो वहीं दूसरी तरफ सत्तावन मुस्लिम देशों में राम मंदिर को लेकर गदर मचा हुआ है हद तो तब हो गई जब OIC यानि सत्तावन मुस्लिम देशों के संगटन Organization of Islamic Corporation ने अयोध्या में राम मंदिर निर्मान पर आपत्ती जाहिर करते हुए कहा कि पहले बाबरी मस्जिद खड़ी थी भारतिय शहर अयोध्या में जिस जगा पर पहले बाबरी मस्जिद ढहाई गई थी वही राम मंदिर का निर्मान और इसकी प्राण प्रतिष्टा गंबीर चिंता का विशे है OIC इन कदमों की निंदा करता है जिनका लक्ष बाबरी मस्जिद जैसे महतपून स्लामिक स्थलों को मिटाना है बाबरी मस्जिद उसी स्थान पर पांच सदी तक खड़ी थी OIC को बाबर से प्यार, राम मंदिर से नफरत अयोध्या में भव्वे राम मंदिर निर्मान और राम लला की प्रान प्रतिष्टा से एक दो नहीं बलकि पूरे 57 मुस्लिम देशों को मिर्ची लगी है इससे पहले पाकिस्तान ने भी प्रान प्रतिष्टा समारों पर सवाल उठाये थे और कहा था कि ये भारत के लोकतंत्र पर धंबे की तरह बनेगा OIC ने राम मंदिर का विरोध करके एक बार फिर ये साबित कर दिया है कि OIC भारत के धार्मिक और समेजिल मुद्दों पर बयान देकर खुद को मुस्लिमों का मसीह साबित करना चाहता है इससे पहले 57 मुस्लिम देशों के संगठन OIC ने जम्मु कस्मीर से 370 हटाने की निंदा की थी और इसे भारत का एक तरफा फैसला बताया था 22 जनवरी से अब तक लाखो रामभक रामलला के दर्शन कर चुके हैं अयोध्या की तस्वीरे देखकर पाकिस्तान दहाले मार कर रो रहा है 57 मुस्लिम देशों वाले संगठन OIC में पाकिस्तान भी शामिल है जो बार बार सौधी अरब पर दवाव डाल रहा था कि वो OIC के जरिये राममंदिर के खिलाफ अंतराष्टे स्तर पर सक्त कदम उठाए इधर देश में कई हिंदू संगठनों ने राममंदिर का विरोध करने पर OIC की कड़ी निंदा की है पहले भाबर आया या पहले राम है पहले तो वहाँ पर मंदिर था बाबर के समय उसको तोड़ दिया गया और बाबरी महजीद बना दिया गया मेरा जो राम मंदिर था हम लोग अपना राम मंदिर को पुना वापस ले लिए वहाँ जो है जबर्दस्ती का महजिद बनाया गया OIC का दोहरा चरित्र, मंदिर का विरोध, मस्जित का समर्थन सौधिय अरब के जद्दा में OIC के 57 मुस्लिम देशों की तरफ से राम मंदिर पर नफरती बयान दिये गए है लेकिन हैरानी की बात तो ये है कि यही OIC राम मंदिर बनने का विरोध कर रही है लेकिन वहीं दूसरी तरफ जॉलाई 2020 में जब तुर्की ने जबरन डेढ़ हजार साल पुराने चर्च को मस्जित बनाया था तो यही OIC चुप्पी साथे बैठा रहा था जराब साल 2020 की इन तस्वीरों को देखिए जहां तुर्की के राष्टपती चर्च को मस्जित बनाते वक्त स्तानबुल में मौजूद एतिहासिक इमारत हागिया सोफिया को चर्च से मस्जित बना रहे हैं 22 जनवरी 2024 को पीम नरेन रमोदी की अजमानी में राम लला की प्रान प्रतिश्टा हुई देश से लेकर दुनिया भर में राम मंदिर को लेकर जश्नोन आया गया तो वहीं जॉलाई 2020 में तुर्की के राष्टपती रेचेप तैयप अर्दुआन ने इस्तानबुल के एतिहासिक आगिया सोफिया चर्च को दुबारा मस्जित में बदलने के आदेश दे दिये थे जिसके बाद चर्च को मस्जित बनाय गया था वही 500 साल के धीशन संधश और कानूनी लडाई के बाद सुप्रीम कोट के आदेश पर अयुद्या में राम मंदिर बनाय गया कोट आदेश पर अयुद्या में ही 5 एकड़ से ज्यादा जमीन मस्जित के लिए भी दी गई राम मंदिर बनाते वक्त सभी पक्षों की भावनाओं का पूरा ख्याल रखा गया है जबकि तुर्की में 1500 साल पुराने चर्च को तुर्की के राश्टपती रेचेप तयब अर्दुआन के इसलामिक जुनून के चक्कर में मस्जित बना दिया गया साल 2020 में चर्च को मस्जित बनाते वक्त राश्टपती रेचेप तयब अर्दुआन ने पूरी दुनिया में ये सावित करने की कोशिश की कि वही इसलामिक मुलकों के सबसे बड़े खलीफा है जो चर्च को मस्जित में बदल सकते हैं हैरानी की बात तो ये कि लगभग 4 साल के अंदर ही 57 मुस्लिम मुलकों से बनी OIC का 12 चरित्र सामने आ चुका है जहां योध्या में बने राम मंदिर का OIC विरोध कर रहा है तो वहीं दूसरी तरफ तुर्की में चर्च को मस्जित बनाने पर OIC ने अभी तक चुकपी साद रखी है सतामन देशों के मुस्लिम संग्ठन ने राम मंदिर का विरोध करके दुनिया भर के हिंदू संग्ठनों को नाराज कर दिया है हैरानी की बात ही है कि जहां OIC राम मंदिर वनने का विरोध कर रहा है वहीं जब तुर्की ने जवरन एक चर्च को मस्जित में तब्दील कर दिया तो ये तुर्की के कदम पर OIC चुपी सादे बेठा रहा था आप हागिया सोफिया चर्च के बारे में भी जान लीजिए पूरी डीटेल इस वक्त आपके सामने हमका चचा चठा के जरीयत देने जा रहा है दरसल खरीब पंध्रह सो साल पुराने हागिया सोफिया चर्च को तुर्की के राश्पती एर्दौान ने साल 2020 में मस्जद बनवा दिया था तुर्की ने पंध्रह सो साल पुराने चर्च हागिया सोफिया को पहले चर्च से मस्जद बनाया था ये तुर्की की दरसल पहली बड़ी चाल थी जो कुछ इस तरह से सामने आ गई थी वहीं इसके बाद साल 1930 के दशक में मस्जद को दोबारा से म्यूजियम में तबडिल कर दिया गया यनि जो मस्जद था वो फिर से म्यूजियम बन गया था ये वक्त तुर्की के लिए बेहत मुश्किल वक्त रहा बेहत कटिन दौर से वो गुजर रहा था लेकिन साल 2020 में देखे साल 2020 किस तरह से खास रहा क्योंकि इसी साल में दोबारा से म्यूजियम को फिर मस्जद बना दिया गया राश्टपती एर्दुआन ने म्यूजियम बन चुके चर्च को मज़द बनवाया था क्योंकि उन्होंने चुनाव में अपने समर्थकों से चर्च को मज़द बनाने का वादा किया था Y.C. को बाबर से प्यार, राम मंदिर से नफरत हैरानी की बाद तो ये है कि पाकिस्तान से हिंदु मंदिर और हिंदुों का सफाया करने वाला पाकिस्तान भी राम मंदिर पर भड़काओ बयान देने में जुटा है राम लला की प्राण प्रचिष्टा के बाद से पूरे पाकिस्तान में मातम जैसे हाला थे यह चीज समझ नहीं आती मुझे कि अगर यहाँ पर कोई मंदिर बनता है तब भी मुसल्मानों पर जुलम होता है अगर डिवलप्मेंट होती है तब भी मुसल्मानों पर जुलम होता है अगर कश्मीर की बाद उठती है तो तब भी मुसल्मानों पर जुलम होता है तो मुझे सारे मंदिर भी बनेंगे ये बहुत जरूरी है तो बदाई हो तमाम हिंदुस्तानियों को मुसल्मान सिख हिंदू पार्सी जो भी है कि ये एक बहुत अजीम काम होने जा रहा है और उसके लिए मैं सिर्व इतना कहूंगा कि जे श्री राम हमारे पुर्खों की हुई भयानक गल्तियों जर्मों जरायम में से ये एक छोटा सा करेक्शन हुआ है हैरानी की बात तो ये है कि जहां दुनिया के 57 मुसलिम मुलकों का संगटन OIC राम मंदिर का विरोध कंडे में जुटा था तो वहीं दूसरी तरफ अमेरिका, उस्क्वेलिया, फ्रांस, मौरिशिस ताइवान समयत दुनिया के 55 देशों में राम मंदिर को लेकर जम कर जश्न मनाए गया न्यू यूर्क टाइम स्क्वेर से बॉस्टन तक कूरे रास्ते पर राम मंदिर में प्रांड प्रतिष्टा समारो का जश्न मनाए गया वाशिंटन और सैन फ्रेंसिसको में एक कैई कारिक्रम हुए ऐसे हालात में सवाल उट रहे हैं कि आखिर OIC को भारत के राम मंदिर पर एतरास क्यूं है जो समविधानिक और कानूनी तरीक्ते से बना है बारत के कैई मुस्लिम संगठनों ने OIC के बयान की निम्दा की है कुछ जानकारों के मताबिक OIC में शामिल सभी सत्तावन देश राम मंदिर का विरूद भी नहीं कर रहे है लेकिन संगठन में होने की वज़ा से साथ देना इनकी मजबूरी है अब देखना होगा कि राम मंदिर पर OIC बयान तक सीमित रहेगा या फिर भारत इस पर सक्त प्रतिक्रिया देगा जाल देखना होगा थारती संथ भी राम होगा प्रुम्राइबंवा थारती संग्वा थारती संग्वा